मुंबई और आसपास के उपनगरिये इलाकों में शनिवार को तेज़ हवाओं और बिजली कड़कने के साथ भारी बारिश होई जिससे कई स्थानों पर सडको और ट्रेनों की पट्रियों पर जल भराओ हो गया तथा ट्रेन और बस सेवा बाधित हुई अधिकारियों ने यह जानकारी दी मध्य रेलवे के एक प्रवक्ता ने बताया कि पानी कस्तर बढ़ने के बाद मुखे लाइन पर दादर और कुरला स्टेशनों के बीच उपनगरिये ट्रेन सेवा को निलंबित कर दिया गया वहीं ब्रहन मुंबई बिजले आपूर्ती और परिवहन के एक अधिकारी ने कहा कि कुछ स्थानों पर जल जमाओ के कारण कई बसों का रास्ता बदलना पड़ा